Hello friends, eLearningGang की इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, कुछ दिन पहले ही गवर्नमेंट ने एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट किया था, हम अपने PF बैलेंस का 75% अमाउंट विड्रॉ कर सकते हैं और वो जो प्रोसेस है 72 आवर्स के अंदर कंप्लीट हो जाएगा, ऐसा EPFO क्लेम भी कर चुका है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरीके से हमारा PF advance का क्लेम बहत्तर घंटे के अंदर प्रोसेस हो सकता है। उसके अलावा दोस्तों, इनकेस आपने अगर ऑलरेडी अपना क्लेम सबमिट कर दिया हुआ है और आपका प्रोसेस पेंडिंग दिखा रहा है, तो अब आपके पास क्या ऑप्शंस बचते हैं उनके बारे में भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, लाइव डेमो भी देखेंगे, उसके साथ साथ थोड़ा डिस्कशन भी करेंगे। डिस्कशन थोड़ा ज़्यादा होगा क्योंकि बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिनका आपको ध्यान रखना है क्लेम सबमिट करते समय। दोस्तों, ऑलरेडी हमने कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने कंप्यूटेशन किस तरीके से PF advance का अमाउंट कैलकुलेट करना है उसके बारे में जाना था। तो उस वीडियो में बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि पेंडिंग दिखा रहा है प्रोसेस, दस दिन पंद्रह दिन से पेंडिंग दिखा रहा है, अभी तक प्रोसेस नहीं हो रहा। तो उन सब प्रॉब्लम्स को हम इस वीडियो में एड्रेस करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, आगे बढ़े उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो बेल आइकॉन है उस पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। दोस्तों, जल्दी से आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले E P F India dot gov dot in की वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर हम online claim member account transfer इस पर क्लिक कर देंगे ताकि लॉगिन वाला पेज आ जाए। और ये लॉगिन वाला पेज आ गया है। यहाँ पर हमें UAN नंबर, पासवर्ड और कैप्चा कोड इंटर करना है और साइन इन पर क्लिक कर देना है। ध्यान देना UAN नंबर आपका एक्टिवेट होना चाहिए, तभी online services का इस्तेमाल कर सकते हैं। नहीं है तो आपको नीचे वीडियो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप कर लीजिए। हमारा है तो हम यहाँ पर लॉगिन कर लेते हैं जल्दी से। लॉगिन करते ही इस तरीके से पेज आ जाएगा, लेटर पर क्लिक कर देंगे, उसको हटा देंगे। दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे पहला पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि राइट साइड में मेंबर प्रोफाइल है और नीचे आएंगे तो यहाँ पर आधार, पैन और बैंक अकाउंट नंबर ये लिंक होना चाहिए, मतलब KYC आपका हुआ होना चाहिए। दोस्तों, कुछ दिन पहले ही EPFO का एक प्रेस रिलीज आया था, यहाँ पर भी लिखा है कि फुल्ली KYC कंप्लाइंट होगा तो ही बहत्तर घंटे के अंदर आपका क्लेम सेटल होगा। और इनकेस आपका अगर KYC नहीं हुआ है, मैनेज में जाइएगा, KYC पर क्लिक कर दीजिए। इसका वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसको फॉलो करके अपना KYC कर सकते हैं। ठीक है, तो हमारे केस में KYC हुआ है, हम जाएंगे online services में, क्लेम यहाँ पर दिखाई दे रहा है form 31 19 10 C 10 D, इस पर क्लिक कर देंगे। अब इस तरीके से पेज आ गया है। अब जल्दी से हम यहाँ पर बैंक का अकाउंट नंबर इंटर कर देंगे। दोस्तों ध्यान देना है, दोस्तों ध्यान देना है, जो बैंक अकाउंट नंबर हमारे UAN प्रोफाइल से लिंक है उसी को यहाँ पर इंटर करना है, दूसरे किसी बैंक को यहाँ पर इंटर नहीं कर देना क्योंकि प्रोसेस आगे नहीं होगा। हम जल्दी से इंटर कर देते हैं। बैंक अकाउंट नंबर हमने इंटर कर दिया, वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। उसके बाद I agree to the term and condition yes पर क्लिक कर लेंगे। ऊपर आप जो भी दिया गया है उसको आप पढ़ सकते हैं, लेकिन हमने ऑलरेडी बहुत बार पढ़ा हुआ है, बहुत सारे वीडियोस भी बनाए हैं, तो यहाँ पर एस पर क्लिक कर देंगे जल्दी से। उसके बाद नीचे देखेंगे तो यहाँ पर प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम ये ऑप्शन आ जाता है, क्लिक कर देंगे जल्दी से।
उसके बाद इस तरीके से पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर हमें ऑप्शन दिखाई देता है I want to apply for, और यहाँ पर PF advance form 31 का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही नीचे बहुत सारे ऑप्शंस आ गए। दोस्तों अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमें ध्यान में रखना है उन सब चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे, इसलिए यहाँ से वीडियो को आप थोड़ा भी स्किप मत करिएगा और ध्यान से देखिएगा कि क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। स्क्रॉल करके थोड़ा सा ऊपर चले आएंगे और यहाँ पर देखिए I want to apply for PF advance हमने चुन लिया। उसके बाद नीचे सबसे पहले हमें ऑप्शन दिखाई देता है purpose for which advance is required. तो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट और सबसे बड़ा पॉइंट है कि आपको आउटब्रेक ऑफ पैंडेमिक कोविड नाइन्टीन ये वाला ऑप्शन ही सेलेक्ट करना है। ध्यान रखिए ये वाला ऑप्शन ही सेलेक्ट करना है अगर आपको पैसा जल्दी चाहिए तो। दूसरा ऑप्शन अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो जल्दी आपका पैसा नहीं आएगा, या आपने पहले ही दूसरा कोई ऑप्शन सेलेक्ट करके अपना क्लेम सबमिट किया हुआ है तो दोस्तों आपको पैसा जल्दी नहीं आएगा। अब इसका रीज़न मैं पहले आपको बताता हूँ, फिर सोल्यूशन भी बताता हूँ कि इनकेस आपने अगर दूसरा कैटेगरी सेलेक्ट कर लिया है तो क्या ऑप्शंस हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि क्यों आपका जल्दी पैसा नहीं आएगा इनकेस आपने अगर दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट किया है। दोस्तों जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि कुछ दिन पहले ही EPFO का एक प्रेस रिलीज आया था, उसमें उन्होंने बहुत सारे पॉइंट्स को क्लियर किया है और यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको दिखाता हूँ। ये है पैराग्राफ, ये देखिए ये पैराग्राफ है, आप इसको पढ़ सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको शॉर्टकट में बताता हूँ कि क्या लिखा है। यहाँ पर लिखा है कि EPFO ने एक सॉफ्टवेयर, एक नया सिस्टम बनाया है कोविड नाइन्टीन को ध्यान में रखकर। अगर हम कोविड नाइन्टीन वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो हमारा प्रोसेस जल्दी कंप्लीट होगा क्योंकि हमारा प्रोसेस ऑटोमेटिक होगा। यहाँ पर कोई भी फील्ड ऑफिसर इन्वॉल्व नहीं होगा। हम जैसे ही क्लेम सबमिट करेंगे ये डायरेक्टली सिस्टम में जाएगा और सिस्टम उस क्लेम को रिजेक्ट करेगा या तो एक्सेप्ट करेगा। रिजेक्ट होने के चांसेस बहुत कम होते हैं अगर हम सब रूल रेगुलेशन फॉलो करेंगे तो। और इनकेस अगर हम दूसरा कोई कैटेगरी सेलेक्ट करते हैं और PF advance का क्लेम सबमिट करते हैं तो वो क्लेम इस ऑटोमेटिक सिस्टम में नहीं जाएगा, फिर वो जाएगा फील्ड ऑफिसर के पास। तो पुराने समय में जैसे दस पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीने लगते थे, उस तरीके से काम होगा। तो इसलिए ध्यान देना, अगर आप क्लेम सेटल करना चाहते हैं तो आउटब्रेक ऑफ पेंडेमिक कोविड नाइन्टीन वाला ऑप्शन ही सिलेक्ट करिए। अब मैं आपको बताता हूँ कि इनकेस आपने अगर दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट कर लिया हुआ है और आपने क्लेम सबमिट भी कर दिया हुआ है तो आपके पास क्या रास्ता है। इसी प्रेस रिलीज में बताया गया है उसका भी रास्ता। ये देखिए, इस प्रेस रिलीज के पहले पैराग्राफ में ही आएंगे तो यहाँ पर देखिए, members who have applied for claims in some other category can also file claim to fight pandemic and depending upon the KYC compliance condition of each member, every effort is being made to settle claim at the अर्लीस्ट। तो यहाँ पर क्लियरली दिया गया है कि इनकेस आपने किसी दूसरी कैटेगरी में, अब दूसरी कैटेगरी में क्या आ सकता है, दूसरी कैटेगरी में आ सकता है कि जो ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं वो भी आ सकता है। उसके अलावा हो सकता है कि आपने PF का जो फॉर्म 19 होता है वो आपने सबमिट किया हो तो वो भी इसमें इंक्लूड हो जाता है। तो इनकेस आपने अगर दूसरा कोई ऑप्शन सेलेक्ट किया हुआ है या PF 19 वाला फॉर्म सेलेक्ट किया हुआ है तो वो प्रोसेस होने में समय लगेगा। तो प्रेस रिलीज में बताया गया है कि आप अगर चाहें तो फिर से PF advance में आउटब्रेक ऑफ पेंडेमिक कोविड 19 वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके इसे फाइल कर सकते हैं ताकि आपका प्रोसेस जल्दी हो। तो दोस्तों ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हमने डिस्कस कर लिया हुआ है डिटेल में। अब आगे बढ़ेंगे तो एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है अमाउंट ऑफ एडवांस रिक्वायर्ड। यहाँ पर आपको अमाउंट इंटर करना है। अमाउंट कितना इंटर करना है, हमारे दिमाग में बैठा है कि PF बैलेंस का 75%, जबकि ऐसा नहीं है। EPFO ने रूल बनाया है और वो रूल क्या है मैं आपको बता देता हूं। देखिए 3 महीने का सैलरी या तो PF बैलेंस का 75%, दोनों में से जो लोअर होगा वो अमाउंट हम इंटर कर सकते हैं इस जगह पर। तो उसके लिए कैलकुलेशन भी करना पड़ेगा। कैलकुलेशन इतना आसान है नहीं। अब कैलकुलेशन कैसे करना है उसका डिटेल वीडियो हमने बनाया हुआ है जिस पर 1 लाख से ज़्यादा व्यू भी आ चुके हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, या तो इस वीडियो के अंत में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हैं। ध्यान देना है, कैलकुलेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रॉन्ग कैलकुलेशन करते हैं तो जैसे कि मैंने बताया है कि ये सिस्टम उसे वेरीफाई ठीक से नहीं कर पाएगा, ऐसा हो सकता है, और आपका क्लेम डिले हो जाए, वो फील्ड ऑफिसर के पास जाए तो प्रोसेस स्लो होगा। तो करना क्या है, आपको कैलकुलेशन समझ लेना है, हमारे वीडियो में है। कैलकुलेशन समझने के बाद उतना ही अमाउंट आपको इंटर करना है। जैसे मैं आपको एग्जांपल बता देता हूँ, हमारे केस में कैलकुलेशन हमने किया 46,580 आ रहा है, तो इतना ही अमाउंट हमें यहाँ पर इंटर करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है। ध्यान देना, ज़्यादा नहीं करना है, अदरवाइज हमारा क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा या तो डिले हो जाएगा ज़्यादा करेंगे तो। लेकिन कम कर सकते हैं आप। अगर जैसे हमने 46, देखिए 46,580 है, तो हम चाहे तो यहाँ पर 40,000 भी डाल सकते हैं, 45,000 भी डाल सकते हैं, तो हमारा प्रोसेस और तेजी से हो जाएगा। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पर हम अमाउंट डाल देते हैं 45,000। उसके बाद जल्दी से यहाँ पर एम्प्लॉय का एड्रेस, मतलब हमें अपना एड्रेस इंटर करना है। कंपनी का एड्रेस गलती से इंटर नहीं कर देना, हमें खुद का एड्रेस इंटर करना है। यहाँ पर मैं फेक एड्रेस इंटर कर रहा हूँ, आपको सही एड्रेस अपना इंटर करना है।
तो एड्रेस हमने इंटर कर दिया। पिन इंटर करने के बाद हम नीचे आएंगे तो यहाँ पर upload scan copy of cheque and passbook. अब दोस्तों यहाँ पर भी काफ़ी लोग गलतियाँ कर दे रहे हैं, रेयर ही है लेकिन गलतियाँ कर रहे हैं। चेकबुक और पासबुक का कॉपी हमें अपलोड करना है और ये चेकबुक और पासबुक का कॉपी उस अकाउंट का होगा जो कि हमारे यूएन पोर्टल पर लिंक है। और चेकबुक और पासबुक का कॉपी जब हम अपलोड करेंगे तो उसमें bank account number, IFSC code और नाम, ये तीनों चीज़ें ठीक से दिखाई देना चाहिए। आपके पास अगर स्कैनर नहीं है तो आप चेकबुक या पासबुक को अच्छे से रखिए, एक फ़ोटो खींचिए और उसको थोड़ा सा एडिट करिए। मिनिमम साइज़ 100 केबी का है और मैक्सिमम साइज़ 500 केबी का है। 500 केबी में बहुत ही अच्छे रेजोल्यूशन का आप फोटो अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ नीचे कुछ लिखा गया है, आप इसको पढ़ सकते हैं कि हमने जो भी डिटेल दिया वो सब सही है वगैरह लिखा हुआ है। इस पर क्लिक कर देंगे, गेट आधार ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही गेट आधार ओटीपी पर क्लिक करेंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ, इस तरीके से हमें मैसेज आ जाएगा। आपका मोबाइल नंबर जो आधार कार्ड से लिंक है उस पर ओटीपी आएगा, वो आपको यहाँ पर इंटर कर लेना है और यहाँ नीचे validate and submit claim form, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका क्लेम सबमिट हो जाएगा और उसके बाद आपको वेट करना है। तो जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने बताया हुआ है उसको आपको ध्यान में रखना है। कुछ भी उसमें से रॉन्ग करते हैं तो आपका फॉर्म या तो डिले होगा या तो रिजेक्ट हो जाएगा। हम यहाँ पर सबमिट नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमें पैसों की फ़िलहाल कोई ज़रूरत नहीं है, PF अमाउंट हमें निकालना नहीं है। दोस्तों इनकेस मैं आपको यहाँ पर एक एडवाइस देना चाहूँगा कि इनकेस आपको भी अगर कोई अर्जेंसी ना हो तो आप PF advance withdraw ना करें। ऐसे ही विड्रॉ ना करें कि सब लोग कर रहे हैं तो हम भी कर लेते हैं, क्योंकि ये जो पैसा है वो सेफ पैसा है और इस पे जो रिटर्न आपको मिलता है वो काफ़ी अच्छा होता है। आज अगर आप पैसा निकाल लेते हैं और उसको दूसरे किसी सेफ इन्वेस्टमेंट वाले ऑप्शन में आप पैसा डालते हैं तो वहाँ से आपको आज की तारीख में अच्छा रिटर्न नहीं आने वाला है। तो जब तक आपको ज़रूरत ना हो इस पैसे को आप बिल्कुल ना निकालें। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। हमने पूरा प्रोसेस समझ लिया हुआ है और किस तरीके से आपको PF advance का क्लेम सबमिट करना है वो भी हमने देख लिया हुआ है, क्या सावधानियां बरतनी है वो भी हमने जान लिया हुआ है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। कोई भी क्वेरी है इस वीडियो से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। धन्यवाद।